नमस्कार, ताले मार्थी मित्रोव ौइलेक्टरीकल पावर जंडरेशन विशे ना विविद्ध प्रकार्ना मल्टिपल चोईश न विष्ट्रूत माहिती मेडोशु प्रस्टन नंबर एक नेचे ना पाई की तो यू कन्वेंशनल पावर जनरेशन छे जो आया अगर एक सब्द नौ आयो छे कन्वेंशनल पावर जनरेशन हवे कन्वेंशनल नो मतलब सुम थै तो पावर जनरेशन माटे सद्धिव थी अत्वा घणा वर्षो थी लांबा समय गाड़ा थी जे एनर्जी सोर्सिस नो उप्यों करवामा आवे छे एवा एनर्जी सोर्सिस द्वार जे पावर जनरेट करवामा आवे चैने क्या वामा आवे छे conventional power sources powers generate करवा माटेना जे मुख्य source छे ए बे प्रकारना source ही आगर फुल ले करवा मायो छे एक जे source हे ए conventional energy sources और बागी ना जे छे ए non conventional energy sources लेके NCES हवे अपने जो ये छी के कॉल्सो छे वेहतु पानी अथवा तो नुकलियर पावर ले ंने ना सोर्सीज चे ए घणा वर्षो थी परम परागत्री दे आपड़े एनो उप्योग चे पावर जन्रेशन पाटे करवी छी्ट तो आत्रकार ना sollte. CES sources से जेनो उप्योग करीने जे power generation करवा मा आवे छे एने केवा मा आवे छे conventional power generation पीजी बाजुम नौन conventional energy sources जेम के पवन छे जेम के सूरिय ना किरुणाँ छे के सूरिय प्रकास छे ये जियोथरमल एनरजी छे प्रुथी नी अंदर रहेली जे वराड छे गर्मी छे एनो उप्योग करीने जे जीयोथरमल एनरजी छे अतव प्राइडल एनरजी छे एवी जरिते बायो मास जे प्रकारना सूर्चिस नो उप्योग करीने जे power generation करवा मा आवे छे एने के वा मा नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सुर्सीस, इन शॉर्ट, घ्रास समय थी जे सुर्सीस नो उप्योग करी और पावर जनरेशन करवा मावे छे, अने अगल आपेलू छे, विंड छे, ए नवु छे, एतला माटे कन्वेंशनल प्रकार नो नथी, टाइडल पावर जन्रेशन छे एटला माटे एक कन्वेंशनल नती सोलर पावर जन्रेशन एपन नती थर्मल पावर स्टेशन ए अहिया आगर घणा समय थी लांबा समय थी एन उप्योग पावर जन्रेशन माटे करवा मावे छे एटला माटे थर्मल पावर जन्रेशन छे ए प्रस्टन नंबर बे निचेना पई कि नोन कन्विंशनल एनर्जी सोर्सीस क्यों छे एनर्जी सोर्सीस नो जे नवो प्रकार छे नोन कन्विंशनल एक क्यों छे तो जो पवन छे नवो छे वेहतु पानी छे एना थी हैट्रो पावर स्टेस्टन बनावा मावे छे ए घनो नव सूर्स रिच चे डिंखनों सूर्थ चेfel पवर्ण उर्जोंूर्जा च्ट पनब-णियोसे ज़्यों क्यों सूर्स तुरिया चाहऀ다고 शूर्टलण Eh एनर्जी माती जूद्पन धहेलो छे एटला माटे अहीं आगड सूरिय एनर्जी नो कुद्रती सोर्स चे वह आपने कई सेकी प्रस्टन नमर चार कयो नौन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सी नौन कन्वेंशनल नो मतलब था चे नवो उर्जानों कयो नवो सोर्स चे आगड़ लिगनाइट चे एक ओनावर्स जुनो चे सूरिय करन चे आपरा माटे नवो चे संग्रहित पानी चे हैडरो पावर स््टेेशन चे येपन गणो बदो जुनो चे अने कॉल्सानों भुको एपन गणों बदु जूनों चे एटला माटे सूर्य केरन चे ए उर्जानों नौन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सीस छे रश्न पांच नौन कन्वेंशनल पावर जनरेशननों मुख्य गेर फाइदव सूँँछे जू आया अगड़ फाइदो आइपल चे नवा उभरता एनर्जीना जे सोर्सीस छे विंड पावर छे शोलर एनर्जी छे के जियो थर्मल एनर्जी छे टाइडल एनर्जी छे बायो मास एनर्जी छे बद्धा प्रकार ना जे नॉन कन्वेंशनल पावर जनरेशन चे एना मुख्य गैर फाइदों कयो छे एव आपे ची ओची कार्यक शम्ता ए एंसी एस ना कन्वेंशनल पावर जनरेशन नो मुख्य फाइदों कयो छे प्रदूशन गटाडे चे ग्रीन एनर्जी उत्पन करे चे अने कोईपन प्रकार नो नुक्सान करता नथी प्रदूशन गटाडे ए नौन कन्वेंशनल पावर जनरेशन नो सौथी मोटा मा मोटो फाइदों छे प्रस्टन नंबर सांद इंडिया माँ पावर जनरेशन माटे कईव फ्यूल कुषकर मातरा मां उप्लब्द चे तो अगर कॉल आपे लूचे डिजल आपेलूचे गेस आपेलू चे अन्हे गेस वोली अवेलेबल उपलभध जत्तो छे प्रेस्ण नमबर राट थर्मल पावर स्टेशन मां हीट जनरेट करवा मांटे क्यु फ्योलップ आवे छे जो थर्मल पावर स्टेशन ने अंदर गोल्सों वापरव आवे छे तहसे अगे connection देड़े डेल उत्तं स्वच्प्राम कोज़ां एकच्प्र फ्रोस्दुने Detective Screen वर हेट्स पieszक्राइप है सब्सक्राइब नेजित किस लिएपां। प्रश्ण नो उत्रापता पहला थर्मल पावर स्टेशन वी से थोड़ी विश्त्रूत माहेती आपने एक एना स्केमेटिक डायाग्राम माथ्वा तो ब्लोक डायाग्राम ना माध्यम थी समझे लेशू अहिmax अगर थर्मल पावर स्टेशन नो स्केमेटिक डायाग्राम आपीफा माईवा थे जो थर्मल पावर स्टेशन मां कॉलसा नो उप्योग छे ए बडा्टन तरीके करवा मावे थे तला के कॉलसा बारी ने एमनी जे एनरजी छे एनो उप्योग करवा मावे थे अहिं flaming अग बाइलर नी अंदर छे एक कॉल हेनलिंग प्लांट त्रू कॉल अंदर दाखल थाए छे एक वात है को बाइलर नी अंदर कॉल साने बारवा मावे छे तो अपने आग थ्री भूज मा जोई गे एक कॉल साने जो बारव हसे तो को एनी साथे आग पन जोशे यह तेंपरेचर पन गर्मी पन जोशे अटल आहिया आगर चे एर आपपाम आवे चे अँए बारतन आपपाम मा आवे चे त्रीजी एक वस्तू छे एकोनोमाइजर थुछे पाणी आपपाम मा आवे कोल्सास धाल ऊट्वा पाने कर दोसे दो पाने कल्सा धार्स कर दोसे ऊटीम科णी अधिन आज आपकों Le pagopagell मिंयों क nell मिले कोल्सा सटीन साइबेन डीममेर क्नेद ऍंद मिले पाने कर दोसे शे idé तीमनावि विद्व Dharma सम्द पाने इस्टीं में सुपरहीटर मां आप पाण करेछे के बोईलर राउद हुदत करे लिए नी इन्दर थुड़ो भीज़् हूई छे शुपपकी नती परफा और सिुपरहीटर मतुत करे ऊपर है थूपरहीटर में करें चे कि जे चींद खी एने सुक्की करें चे उपरांत अगर जे 340 दिगरी सेलसेश जेटलू जे टेंप्रेचर उत्पन थाई छे एना करता सूपर हीटर मां चे एट टेंपरचर वधारवां मावें चे एटले के लगबग लगबग 540-550 दिगरी सेल्सेश जेटलू टेंप्रेचर वाडी जे स्टीम छे एक कंट्रोल वाल्व त्रू टर्बाइन ने आप पामावे छे टर्बाइन एक प्रकान नो ब्लेड वई छे एटले का टर्बाइन फरे छे टर्बाइन नी साथे आल्टरनेटर जोडेलू होई छे एटले टर्बाइन फरवानी साथे आल् कॉल्सा ना दहन ना परिणा में जे गर्मी उत्पन थाए चे यह ना थी पानी नी वरार बने चे अब आ पानी जे चे यह पानी नी एक साइकल दर्शाविली चे अहीं आगर फीड वाटर पंप चे आ पंप पानी खेंची अने आ लाइन द्वारा सी दू एकोनमाईजर ने आ फ्लू गेज चे एना एक बाजू थी फ्लू गेज एंटर थायाची बीजू बाजू थी पानी एंटर थायाची इटले सू तैंप परीवाटर यह फीड यह पीड वाटर यहनुद टेंप 그냥 ओँवाच्च यह उच्छा टेंपरेचर वारू पाने चे यह वधर जो बनung बने चे इन श्वाट आपने एटलो याज राखवानूं चे एकोनोमाईजर ए इन पूट थेला पाणे ने एनू टेमपरेचर वधारे चे यह तो वधारे गरम करे चे आने पछी यह बोईलर ने आपे चे पीजी एक वाद के आज एर प्री हीटर उपर आपेलू चे एर प्री टो जो अपड़े जो इचे के बॉलर न माधी निखेले लाजे फ्लू गेसी से शुपर जाए चक्यूर हिटर इन अफॡ माईजर माती पसार थेलो जेफ। फूगेश क़र्मी वाडाव क्या भरण गरम थेला फैन धना घरम थेल। गरम थेली हवा वड़ी बोईलर ने मड़े छे अटले फरी एक वकत बोईलर नो ये कार्यक्षन ताचे एफेसेंसी से वदे छे इन्सोट आपने एम कई सक्की के एर प्री हीटर छे एनों कार्या छे हवा ने गरम करवानू छे एटले आ चारे चार जे सेक्षन आयपेला छे तो जे ब्लोक आपेला छे एना अपर थी आपने उकमा एटलू याद राकी सक्की के बोईलर छे पाने नों वराड करे छे शुपर हीटर छे ए उत्पन थेली स्टिम नो टेंपरेचर वदारे छे एकोनोमाईजर छे ए इन्पूट जे फीड वाटर छे एने गरम करे छे अन पूरा प्लांट नी पन इफिसेंसी वदे छे एटले आ ब्लोक डायाग्राम नी समझ बाद आपने उपर थी आपने प्रस्टन नों उत्तर आपनों प्रहित्न करिए के स्टीम पावर स्टेशन मां बोईलर नों हेतु के उप्योग अगर फीडवाटर ने फ्लू गेस जी गरम करेचे अने प्रस्टन नंबर बार चे थर्मल पावर स्टेशन मां इकई डिवाईस टीम नों टेम नों चेंपरेचर वधारे चे तो सुपर हीटर चे ए लगबग लबग बोईलरे उदपन करेली 340-350 डिगरी सेल्सियस ने 540-550 डिगरी सेल्सियस सुधी वधारे चे एवी रिते प्रस्ट नंबर 13 पावर जन्रेट करवा माटे वेता पाने मा रेली स्थीती उर्जानू गती उर् रुपान्तरान केवी रिते करवा मावे चे तो अहीं आगर एक हाईड्रो पावर स्टेशन नो ले आउट अथवतो स्केमेटिक डायाग्राम दर्सवा मा आईलो चे प्रस्टन पुछे लो चे के पावर जन्रेट करवा माटे वेता पाने मा रहेली स्थीती उर्जानू गत रुपान्तरान केवी रिते करवा मावे चे अहीं आगर जे स्थीर पानी आप भरेलू चे अने आ प्रेसर चैनल जे आपली चे एमा या स्थीर पानी चे आनी जे स्थीती उर्जा जेती उर्जा चे एने गती उर्जा मा फेरवा माटे पेन स्थोक वापरवा मा आवे चे पेन स्थोक एटले एक मोटी पाइप चाए आर्सी सी नी होई स्थील नी होई एवा प्रकार नी जे पाइप चे एने पेन स्थोक केवा मा आवे चे आई आगर पेन स्थोक वडे प्रस्ण नूँ जवाब चे प्रस्ण नंबर 15 चौद हाइड्रो पावर स्टेशन कंस्ट्रक्ट करवा माटे कयू स्थर्ड वधारे अनुकूर छे खास करीने हाइड्रो पावर स्टेशन माटे पाणे नो जे केच्मेंट एरिया चे ए जड़ प्रलावित जे छेत्र चे तियां आगड़ चे ए डेम बांधी ने जो हिल्ली वेली होए नेमा पुसकर पाणी ने आवक थती होए तो आ प्रकारे जेन डेम बांधी अन्ने पाणी ने रोकी अन्ने हाइड्रो पावर स्टेशन चे कंस्ट्रक्ट करवा माँ आवे चे आई आगड़ हील एरिया पहाड आई वीश्तार से साचू चे सी सोर टापू ओ अथवा तो डेजर्ट सराण ए अपड़ा माटे खुटो अंसर चे प्रश्ण नंबर पंदर नीचे दर्शावेल हाइड्रो पावर स्टेशन नी रचना मां एक्स तरीके दर्शायल भाग नू नाम सूँ चे जो आया अगर ए हैड्रो पावर स्टेशन नी जाग जे स्केमेटिक एर्रेंजमेंट आपेली चे रचना आपेली चे यहां आपड़े जो यह तो अहीं आगर जे आज भाग छे एन्ने आपड़ी भासाम आपड़ें डेम कहिए छे परन्तु आ रीजर्वर छे रीजर्वर के जया पाणी नो जत्तो संग्र थाए छे अहीं आगर जे आ लाइन आपेली चे एन्ने आपड़े डेम कहिए छे अहिए आगर जे आ pipeline आपली छे एने केवामा आवे छे pressure pipe अहिए आगर जे आ टांकी जेवू टेंक जेवू आपली छे एने केवामा आवे छे surge tank अन्ने त्यार पची आहियां जे आ जे पाय पाय पेली चे ये पें स्टोक चे ये DA कि जे बिलडिंग दर्शावेनु चे ए ये धर्शावेन चेश ग जनरेटिंग स्टेश्न अनने जनरेटिंग स्टेशन मा ये पाणी निकले जे पैन स्टोप अगर एक स्टोक अथी नदी तो आ प्रकार नी जे स्केमेटिक रचना नी अंदर हाइड्रो पावर स्टेशन ना भागो आया पेला चे अहीं आगर आपने प्रश्ण पूच्व मायुलू छे के एक्स तरीके दर्शायल भागनों नाम सुँँँँ छे तो ये वाल वावुस छे प्रत्येक ना स्पेसिफिक कारि आइड्रो पावर स्टेशन मा पैंस टॉक नुकारिय शूं ऊए चे आध्यी पैस टॉड्यन स्टोक चे इसको काम करें तो एग जे खाइट उपर पानी भरेलुं चे एमारेली जे स्थीती उर्जा चे ए पाइप द्वारा वहे चे पाणी चे आवी रिते पाइप द्वारा वहे चे अटले गती सिल बने चे अटले के स्थीती उर्जा नो गती उर्जा मा रूपांतर गती उर्जा मा रूपांतर करवानों कार्य चे ए पेन स्टोक नो ठाई अ पेंस्टोक ना एक छेड़े वालवहाउ०स आया पेल होई छे वाल mayonnaise handle कर कर वाते पाल पावर्ट लोओ छे पानि ने टर्बाइन सुधे पुहाँ चांदे चैंडनल में मलड़ें उपांतर करे छे तो ये उपां कई सका है प्रश्ट नंबर 70 नीचे नी आक्रुति मां एक्स तरीके मार्क करेल भाग नू नाम सुझे जो अईयां अगर आज ये भाग आपेलो छे एक प्रकार नो वाटर टर्बाइन छे वाटर टर्बाइन विशे प्रश्ट नो जवाब हाईड्रो पावर स्टेशन मा हाई हेड उपर रहेली स्थिती उर्जानू पैन स्टोक द्वारा पानी वेवडाविने गती उर्जामा रुपांतर करवा मा आवे छे आपेन स्टोक ना बिजा छेडे एक टर्बाइन आपेलो ओए छे टर्बाइन मिंज आपनी सरण भासामा पंको आपेलो ओए छे आ टर्बाइन चे ए जनरली बे प्रकारना वापर वामा आवे छे हाईड्रो पावर स्टेशन मा वपराता जे टर्बाइन चे ए बे प्रकारना वापर वामा आवता ओए छे एक प्रकारनो जे टर्बाइन चे एने इंपल्स टर्बाइन इंपल्स प् प्रकार्ना इंपल्स प्रकार्ना टर्बाइन वापरवामा थाइजिग्येव प्राय चे हाई हेड पावर स्टे शेंट्रमा हाई को ने कि यह जे क्यों सेट प्रकार्वार ऐड़ चेंगे पावरह कि पाकर्वार श्टेसन आपवावर हें मड़ी रहेतो हुए गुद्रती रिती हाई हेड मड़ी रहेतो होई एवा प्रकार ना हैड्रो पावर स्टेशन मा इमपल्स-प्रकार नू तर्बाइन वापरवां मा आवे सी ओटर टर्बाइन आ प्रकारना टर्बाइन नी अंदर इंपल्स प्रकारना टर्बाइन नी अंदर पाणिना संपुर्ण जत्थानू एक नोजल द्वारा प्रेसर उत्पन करवाम आवेचे इतले आ प्रकार्नों जे इंपल्स टर्बायन चे एनू आपने उदारन जोव होए तो अहिए जे अपपम आवेलो छे पेल्टन वील ए इंपल्स प्रकार्नों एक टर्बायन चे अन एमा पाने ना जथान एक नोजल वाटे प्रेशरूत पन करौम आवे चे तो अहिए आगर जे आ जे भाग आए पेलो छे आ भाग चे एनी नोजल चे प्रस्टन नंबर सत्तर ना संदर्भ मां एक्स तरीके मार्क करेलो भाग चे ए नोजल चे अवे च्यार पछी जे बीजा प्रकार्नों जे रियेक्शन प्रकार्नों टर्बायन चे एक खास करीने बे प्रकारना टर प्रांसीट टरीकेङ एक जेट तर्बाएं टरीके ओड़खाई छे कप्लान टर्बाएं नो टर्बाएं थाये ने फ्रांसीश टर्बाएं तरीके ओड़खवा मां आवे विशाड पानेनों जत्तों अटले हाइट वची होए परन्तु सर्फेज एरिया एनों घणों बदों होए तो एवी जग्या एछे एक अप्लान प्रकाननों सर्वाइन छे वापरवामां आवे छे उपरान ज्यारे एवी जग्या होए कि ज्यां पावर स्टेशन नों हैड छे ए मिडियम होए अत्वा तो लो होए लो के मिडियम खास करेंने 300 लेस देन 300 मीटर परन्तु 30 मीटर थी 300 मीटर आ प्रकार नों जे घेड धरावता पावर स्टेशन नी अंदर फ्रांसिस प्रकार नों टर्बाइन वापरवामां आवे छे आपनों सर्दार शरोवर नर्मदा देम उपर बांधवामां आवेलो जे पावर स्टेशन चे एनो हेड चे लगबग 140 मीटर जेतलो एनो हेड चे एटला माटे अहिया आगड चे ए फ्रांसिस प्रकार नों वाटर तर्बाइन वापरवामां आवेलू चे प्रस्ट नामर अड़ा हाइड्रो इलेक्रिक पावर प्लांट मां हाइड हेड माटे क्यू टर्बाइन वापरवामां आवे चे अहिया आगर इमपल्स प्रकार नों टर्बाइन चे ए हाइड्रो पावर मां हाइड माटे वापरवामां आवे चे प्रस्ट नामर ओगनिस क्या प्रकार नों पावर प्लांट सौथी वधारे कारे प्रस्ट नम्बर 20, हाइड्रो पावर प्लांट नो सौथी मोटो गेर फाइदो शुँँँँँचे, जो अयां आगर हाई केपिटल कोस्ट एटले के विशाड जग्या रोके चे उपरांत येना माटे विशाड सिविल बांध काम करूँँँँँँँँँचे, ए हाइड्र येकलियर फीशन माटे खास करीने थोरियम अत्वातो यूरेनियम चे यूरेनियम बसो पात्रेश वापरवामा आवे चे प्रस्ट नम्बर 22, क्या पावर जन्रेट श्टिंग माटे हेवी बाटर ट्रीटमेंट प्लांट नी जरूर पड़े चे, आ हेवी बाटर चे एक साधारन दिते, साधारन पानी नी अंदर हैडरोजन और ओक्सीजन H2O होई छि, परंतु या हैडरोजन छे एनो जे समस्थानिक छे, ट्यूटेरियम, ट्यूटेरियम के जे हैडरोजन परमानू करता वधारे वज़न्दार होई छे, एतला माटे आ जे ड्यूटेरियम यू राक वामा आवे चे प्रस्टा नमबर 23 नियुकलियर रियक्टर मां कन्ट्रोcidos-ड रोड तरीखे कैन हो मेट्रियल वप्रहाई चे62 अगण एक रियक्टर आप रियक्टर आपपामा आवे लो छे नियूकलियर रियक्टर आ रियक्टर मा त्राण वस्तु वही चे एक छे कंट्रोल डोड आपेला होई चे विजु चे मोडरेटर आपेला होई चे अने त्रीजु चे जे बरतन तरिके जे यूरेनियम वपराई चे ब्लेक कलर नुझे आपेलू चे अहीं आगर ए यूरेनियम दर्शावामा आवेलू हवे जारे आ यूरेनियम उपर नुट्रों नौ मारोचलवामा आवेचे थ्यारे आ यूरेनियम माः फिसन नी प्रक्रिया थे यहांने पूस्कण मात्रामा एनरजी ऊत्पन तैर चे आरए ब्लेके नौ उपियोग थे पाने वराड़ चे ये करवा माटो आथे हवे जारे आ न्यूट्रोन नो जारे यूरेनियम उपर मारो करवा मावे छे जारे न्यूट्रोन नी गती ने धिमी पाडवा माटे एमा मोडरेटर तरीके ग्रेफाइट नो उप्योग थाई छे ग्रेफाइट छे ए यूरेनियम ने कवर करी ले छे अने न्यूट्रोन नी ज केडमियम दादुनों उप्यो करवाम आवे चे केडमियम चे ए स्तारू न्यूट्रन सोसक होवा थी जे न्यूट्रन चे ए सोसी ले चे अने जे फीशन नी प्रक्रिया चे एने कंट्रोलीद करे चे आनी अंदर जे कुलंट वापरवामा आवे चे डूटेरिया मतले के हेवी वोटर आ हेवी वोटर चे एने प्रात्मी कत्वातो प्राइमरी कुलंट केवामा आवे चे आवी रीते आम फरी अने आवी रीते फरी न्यूट्रेक्टरन नी गर्मी लई अने हीट एक्चेंजर मा वराड थाई अने स्टीम बनी अने आ स्टीम चे ए पछी टर्बाइन ने आपपम आवे चे टर्बाइन ने साथे चे जनरेटर जोडे लुए चे आवी रिते विजडी उत्पन करवा मा आवे चे तो आई आगड आपेलू चे के नुकलियर रियेक्टर मा कंट्रोल रोड तरी आपरवामा आवे चे नुकलियर रियेक्टर ने अंदर बे प्रकारन रियेक्टर वापरवामा आवे चे एनि अंदर जी आगड आपेलू चे प्रेसराइज वाटर रियेक्टर एक आजे प्रेसराइज वाटर रियक्टर छे एनी अंदर एक पम्प लगाएलो होई छे अने आ इन्पूट जे वाटर छे हेवी वाटर छे डुटेरियम युक्त वाटर एनो प्रेसर लगबग लभग 140 केजी प्रती सेमी स्क्वेर जेटलू प्रेसर उटपन करवा मावे छे पम्प द्वार एटला माटे आ प्रकार नों जे रियक्टर छे एनने प्रेसराइज वाटर रियक्टर क्यवा मावे छे एनी कारियक समता उच होई छे अने एने पावर डेंसीटी चे हाय होई छे एटला माटे अहिं आगल जे फाइदो दर्शवम आवेलो छे ते उत्तर एनो C छे प्रस्टा नामर छवीश कयो उर्जा उत्पादन पावर प्लांट वदू भरोशा पात्र चे नूकलियर पावर प्लांट छे ए सवती वधारे भरोशा पात्र ता छे भरोशा पात्र चे परंतु ए एनो सवती 11 पाइदो पन ए छे के ए हेजाडस छे 11 पाण एमा थी नुकलियर रेडियोैक्टिव पदार्थो उत्पन थवा थी एतवा लीकेज थवा थी स्वास्ता ऐ सबंदी घणा प्रस्ट्न ओभा करे छे प्रश्टा नाबर 27 नूकलियर फीशन वक्ते उत्पन थता रेडियो एक्टिव किरुनों थी स्टूम असर थाएचे जो आया अगर रियक्टर ने हानी पहुंचाले चे एवु न थी स्वास्ते ने नुक्सान पहुंचाले चे ये बाबत अपना माटे आया अगर स्थाची च प्रश्टा नाबर 28 शूर्य गर्मी उर्जा नू विद्धित उर्जामा रूपांतरान के विरिते थाएचे स्वालर सेल द्वारा थाएचे ए आगर अप्शन ए साचो चे शूर्य प्रकास ने परावर्तित करिने थर्मोकपल मेथड़ वरेके रेडियेशन चे अगर खोट चे चे वोल्टेज उर्जा उत्पन थाएचे एवो सिध्धांत दर्शामा आईवो चे सपोज के आएनो पोजेटिव फ इलोग्तरोड चे आएनो नेगर इलोग्तरोड चे तो बन्नेनी वच्चे ज्यारे सुर्य किरनों आपात थाएचे ज्यारे एमां विद्युत प्रस्ट नमबर उगन्त्रीस, स्वालर सेल मां कयो मट्रियल वापरवामा आवेचे, स्वालर सेल बनावा मांटे क्रिस्टलाइन प्रकारना सिलिकोन उप्योग करवामा आवेचे प्रस्ट नमबर त्रीस, स्वालर पैनल मां इलेक्टिसिटी के विरिते उत्पन दहेचे ज्यारे सुर्य प्रकास फोटो वल्टेक कटल की फीवी मोड्यूल उपर के फीवी सेल उपर पड़े छे ज्यारे एमा थी विद्युत उर्जा उद्पन थाई छे प्रश्ण नमर 31 जो प्रकास नी तीवरता उची होए तो सॉलर सेल पर सुम असरत है जो अगर प्रकास नी तीवरता आपेली छे आपने सॉलर सेल ना आउटपूट माटे बे बाबतों छे याद राखवानी छे एक याद राखवानी छे प्रकास नी तीवरता अने बीजू याद राखवानों छे टेंपरेचर ज्यारे प्रकास्नी तीवरुता वधे छे त्यारे आउटपूट वधे छे परन्तु ज्यारे टेंपरेचर वधे छे त्यारे एनू आउटपूट छे घटे छे याद राखवानों छे तो सवार दस वाईगा ना प्रमाण माँ बारवागे चेँ प्रकास सार होए तो तौ तो त्यारे स्वादर त्यालनी जे आउटपूट चेँ पावार आउटपूट ये वदे चेँ परंदु उनाडाना दियूसो मां कम्पेरिजन करवी होए तो सवारे दसवाईगा आन बप प्रकास नी तीवरता चे एक हजार वाट प्रतिश मीटर स्क्वेर होई तो एनू स्वाट आका आउटपूट मरेचे परन्तु जो प्रकास नी तीवरता चे पांसो वाट प्रति मीटर स्क्वेर जो होई एनू वाटेज तो एनू आउटपूट से पचास टका जेटलू देजेए चे अहीं आगर प्रकास नी तीवरता वची होई तो स्वाट पर आउटपूट वदेचे घटे चे तो घटे चे उत्तर आपनों साच होचे जो प्रकास नी तीवरता प्रकास नी तीवरता वदू होई तो वदे आउटपूट वची तीवरता होई तो आउटपूट एनू गटे चे वो साधरान उत्तर चे इनू प्रस्णा नबर त्रेवीश बायोगेस नी आड़ पेदास कई छे जु आयां आगर एक बायोगेस प्लांट आप्पा माईलो चे अने अपने अगर बायोगेस प्लांट मा ना किये ची अने एमा थी मिथेन वायू उत्पन थाई अने भाकी नो जे अज्जारक बैक्टरिया बारो जे कच्रों से जे स्लरी चे एत्वा तो आपने जिने रबडी कई है एनो आउटपूट मडे चे अगर स्लरी लेखेलो चे आपने उट्तर साचो चे जो कहें स्लरी झे मेन्यो रेटलिके खाततर तरी रो उप्यद मावजे लेखेलो चे अये 13 न मरना प्रश्णा ना जवाब मा चे इस आठाड़ो उत्तर प्रश्ण चोतरिश्णि बायो गेस मां थी मुऌध तवे मिथेन वायू चे ये उद्प प्रश्ट नमर चत्रीश वेंड पावर उत्पाजन मा पवन नी जड़प मापपा माटे सूं वपराई चे जुँ आया अगर एक एक्साइटर युनीट आप युनीट चे एक्साइटर युनीट चे एक जनरेटर ना उत्पन धता वल्टेज उपर असर करे चे जनरेटर ना वल्टेज कितला उत्पन करवा चे एना आधार युनीट पावर नी जे ब्लेड चे एने सेंस करी अने एनी गत्ती ने नोंजे चे एना आधारे चे एनो जे आउट्पूट चे एक्साइटर ने आप पाम आवे चे अने एना आधारे जे एक्साइटर चे ए वल्टेज उत्पन करी एने जनरेटर ना वल्टेज ने नियंत्रीद करे चे एटले आहिया आगड ये पन खोटू चे एनिमा मीटर चे ए पवन नी जड़प माप्पा माटे वाप्रवामा आवे चे विंड वेन एने एंदर आफेलो वह चे विंड वेन चे ए पवन ने दिशा जानवा माटे वपरातू इंस्ट्रूमेन चे ए तला माटे है आगड एनिमा मीटर चे ए पवन ने जड़प माप्पा माटे वाप्रवामा आवे चे प्रश्ट नाबर 37 पावर स्टेशन मा रोटर रोटेशन ने हाई स्पीड मा कयो भाग फेरवे चे अने इलेक्रिक जनरेटर ने फेरवे चे जो ये पवन चक्की नी जे ब्लेड वह चे एनी स्पीड चे ए पवन उपर आधारी तो आई चे एटले जारे पवन वदारे होए त आधारे ब्लेड वह चे वह चोँली तो आव प्रॉर्टेशन मा रोटर रोटेशनने हाई स्पीड मा फेरवे चे और आगीयर ब्लेटर अधे जोड़ेटर फरे चे औने आव खेरवे चे येमा धीज वॉल्टेज उतपन थाये छे रेक्टिफायर उनिट ने आप्पामा उ आप्वाइर यूनिट नवधारा निजी एनरजी न चोपर माख पामावे चे एक्टले चोपर छे रेक्टिफायर यूनिट माटे सेफ्टी डिवाइस नो काम करे छे अहीं आगर चौपर आपेलू छे ए सेफ्टी डिवाइस माटे नो काम करे छे अहीं आपने जे आपेलू छे ए गियर बोक्स है शाचो छे आएस यू ग्रीड चे इंटर्नल सप्लाई यूनिट चे एटले के पवंचकीना जे बेटरी चे यत्वा तो जे मोटर चे एने सप्लाई आपा माटे ने ए आएस यू ग्रीड चे इंटर्नल सप्लाई यूनिट आ इंटर्नल सप्लाई ग्रीड चे ए कातो ग्रीड माथी पाव मेड़वे चे एटले एपन आपना माट अहीं आगड खोटू चे अने टर्बाइन कंट्रोल चे एपना अहीं आगड खोटू चे गीर बोक्स आपना माटे साच उतर शे प्रस्ट नमबर आड़े त्रीस विंड पावर जन्रेशन नो मुख्य गेर फाइदो सुम चे विंड प होचो जर पवन वातो होए त्यारे चे पवन चकी चे फरती होई चे एटला माटे पवन नी उर्जा अचड अने स्थीर होती नाती एनो सवती मोटो केर फाइदो चे थेंक्यू बाइदो